हमने सारी चीज़ें कवर की, voluntary registration, compulsory registration, deemed registration, normal registration, हमने वो भी देखा, हमने एग्रीगेट टर्नओवर की डेफिनेशन देखी, हमने आरसीएम देखा, हमने सारी बेसिक बेसिक जो हमारी टर्मिनोलॉजी हमने वो भी देखी, ठीक है। हमने कैंसिलेशन भी देखा, हमने सरेंडर भी देखा, हमने सस्पेंशन भी देखा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने हम इस तरीके से हमने हमारे पूरे इस रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को पूरा क्लोज किया, ठीक है। इसमें आपको कोई भी डाउट हो बेटा बता देना। इसके आगे जो है बेटा वो आपके एग्जाम्पल्स हैं, यहाँ से मैंने कुछ एग्जाम्पल्स डाले हैं जो प्रैक्टिस के लिए हैं, जो हम अभी क्लास में थोड़े कवर करेंगे, बाकी आप लोग कवर करना, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक प्रोसेस बता, बताना चाहता हूँ कि प्रोसेस कैसा होता है जीएसटी लेने का, मतलब कैसा पेज दिखता है वो सब कुछ, वो भी मैंने यहाँ पे आपके लिए डाला हुआ है। दिख रहा है बेटा आपको? बेटा दिख रहा है आपको ये? जैसे ही बेटा आप जाएंगे ना, जैसे ही आप जाएंगे gst.gov.in पे, जैसे ही जाएंगे आप gst.gov.in पे, वहां पे आपको एक पेज दिखेगा। वहां पे इधर आता है एक ये ये आएंगे आपको बटन दिखेंगे होम और सर्विसेज। आप सर्विसेज पे क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लार्ज करना है बेटा, देखता हूँ हो जाएगा कि नहीं होगा, एक सेकेंड, दो है, ओके। बेटा लार्ज तो नहीं हो पाएगा थोड़ा सा, एक सेकेंड, मुझे फिर इस स्लाइड को थोड़ा हटाना पड़ेगा, देखता हूँ एक सेकेंड। नहीं बेटा पिक्सल फट जाएंगे बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पिक्सल फट जाएंगे बेटा। श्रुति बेटा थोड़ा सा ना पिक्सल्स फट जाएंगे इसके, और मैं आपको बता देता हूँ कैसे कैसे होता है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे जाएंगे, ये इस वेबसाइट पे जाएंगे आप, ठीक है, आप फ़ोन पे गूगल अपने ब्राउज़र पे देख सकते हैं।
सर्विसेज पे जाना, न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना, आपको ये विंडो पूरी खुल दिख जाएगी ऐसे, ठीक है। सबसे पहले आ रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन और टेम्पररी रजिस्ट्रेशन नंबर। आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे ये सारे पेजेस आपको एज इट इज दिखेंगे। I am a tax payer, आपका स्टेट कौन सा है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपके पैन नंबर में आपका नाम क्या है ये डालना है, अपना आपको पैन नंबर डालना है और आपका ईमेल आईडी डालना है और अपना पैन फोन फोन नंबर डालना है। और ये जो कैप्चा है ये आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। बस यही चीज़ें आपको स्टार्टिंग में डालनी होती हैं। जैसे ही आप इन डिटेल्स को पंच करेंगे आपका ऐसा कुछ आपको दिखेगा। तो आपको एक टीआरएन मिल जाएगा। टीआरएन मीन्स जो हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा, टेम्पररी रजिस्टर रेफरेंस नंबर, वो मिल जाएगा, ठीक है। फिर आप यहाँ पे प्रोसीड करेंगे, ऐसा कुछ नंबर आपको मिल जाता है, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये आपकी ईमेल पे और आपके फ़ोन नंबर पे आ जाता है, ठीक है। तो बेटा इस तरीके से समझो, मैं आपको GST Registration करते कैसे हैं वो समझा रहा हूँ। जिसके लोग पैसे चार्ज करते हैं अलग से, पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, अलग अलग पैसे चार्ज करते हैं बेटा, ठीक है। समझ जाओगे, आपको करियर में हेल्प होगी। ये देखिए, आपको फिर अपने टीआरएन नंबर से लॉगिन करना पड़ता है। जैसे कि यहाँ पे जो पेज था, यहाँ पे आप टीआरएन पे क्लिक करेंगे, उस नंबर को डालेंगे और ओटीपी डालेंगे, आपको कुछ विंडो ऐसी दिखेगी, ऐसी कुछ, ठीक है। जैसे ही ये विंडो आ जाएगी आपके पास, आपको एक्शन पे क्लिक करना है। एक्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपके सामने ऐसा पूरा पेज खुल जाएगा, ठीक है। ऐसा पूरा पेज खुल जाएगा। इसमें आपको ये सारी टैब्स होती हैं जो आपको फिल करनी होती हैं। उसमें सबसे पहली टैब होती है मेरी पहली बेसिक डिटेल्स, ठीक है। फिर प्रमोटर की डिटेल, मतलब जो डायरेक्ट जो काम करने वाला बंदा है, authorise signatory, authorise representative, principal place of business, कहाँ से आप काम करेंगे, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस, आप किस सर्विसेज का काम करेंगे, मतलब गुड्स सर्विसेज किसका काम करेंगे, बैंक डिटेल्स क्या है आपकी, और आ, अच्छा ये कोई अगर कोई स्टेट कहता है कि नहीं हमें ये इन्फॉर्मेशन भी चाहिए तो वो डालनी होती है, और लास्ट में आपको वेरीफाई करना होता है। तो सारे के सारे पेजेस मैंने बेटा ऐसे लगाए हुए हैं एज इट इज़. हर पेज पे आपको, जैसे ये पहला पहला पेज था आपका बेसिक डिटेल्स का, वहाँ पे क्या क्या डिटेल जाएंगी। जहाँ जहाँ पे मैंने इसको रेड किया हुआ है, इसका मतलब क्या है, ये वाले टैब्स मैंडेटरी हैं फिल करना, ठीक है। नेक्स्ट टैब, जैसे आप उसको दूसरी बात ध्यान रखना बेटा, जब तक इसमें कोई गलती रहेगी ये आपको आगे नहीं जाने देगा, ठीक है। जब तक इसमें कोई गलती रहेगी ये आपको जाने आगे जाने नहीं देगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, जब पूरा ओके हो जाएगा, सेव एंड कंटिन्यू, ये आपको नेक्स्ट टैब पे लेके चला जाएगा, जो ऐसी कुछ दिखेगी। जब इसको सेव एंड कंटिन्यू करेंगे ये आपको यहाँ पे लेके आ जाएगा। सेम वही चीज़ यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे आपके, वेल मतलब एड्रेस प्रूफ आप वगैरह आपका, आपके फोटो, आपका पैन नंबर, आपका आधार नंबर, एवरीथिंग, वो सारी चीज़ें अपलोड होंगी आपकी। नेक्स्ट पेज पे आपको बैंक डिटेल्स वगैरह डालनी होती है बेटा।
ठीक है, जब सारा का सारा आपका पेज फिल हो जाएगा फिर आपको लास्ट में आप वेरीफाई कर दोगे। जैसे ही यहाँ पे आप लास्ट पे आओगे इधर वेरिफिकेशन टैब पे, तो आ, हाँ जै यहाँ पे आप डालते हो सबसे पहली बात गुड्स कौन सा काम करोगे आप, ठीक है। इधर आप डालोगे अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स। जब ये सारी टैब्स आपकी कंफर्म हो जाएंगी आप वेरिफिकेशन के टैब पे आ जाओगे। जैसे आप वेरिफिकेशन पे क्लिक, क्लिक करोगे, आप डिटेल्स पंच करोगे अपनी, आपके मोबाइल, आपके जो आधार नंबर पे मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक लिंक जाएगा, उसको आपको वेरीफाई करना होता है। जब वो वेरीफाई हो जाता है उसके पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर डिपार्टमेंट आपको नंबर दे देता है। अगर सब कुछ ठीक है तो, अगर सब कुछ ठीक है तो डिपार्टमेंट आपको पंद्रह दिन के अंदर अंदर नंबर दे देता है। ठीक है बेटा, इसमें कोई डाउट हो तो बेटा बता दो, हम अभी डिस्कस, डिस्कस कर लेते हैं, वरना हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं अपने। बताओ बेटा। हम्म, बताइए बेटा। सर अगर रिजेक्ट हो जाए देन, हाँ बेटा, सो अगर रिजेक्ट हो जाता है, गुड क्वेश्चन, तो बेटा आपको department same opportunity of being heard देता है। वो बोलेगा कि सर ये डिटेल पेंडिंग है, ये भी आप अरेंज करिए, ठीक है। तो आप वो उसको अप्लाई दोबारा से वो डेटा प्रोवाइड कर दीजिए, फिर हो जाएगा आप अप्रूव हो। अगर आप फिर भी नहीं कर पाए तो फिर रिजेक्ट हो जाता है और आपको फिर से नया नंबर, मतलब फिर से दोबारा अप्लाई करना पड़ता है।
बिल्कुल बेटा, रीजन, रीजन जरूर मेंशन होगा, हमेशा ध्यान रखना। अ, जैसे मैंने अभी आपको बताया अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, तो डिपार्टमेंट जब कैंसिल करता है ना उसका ऑर्डर निकालता है। ऑर्डर में लॉ क्लियरली बोलता है order should be self explanatory with a exact reason. ठीक है, ऑर्डर में क्लियरली बात लिखी हुई होती होनी चाहिए कि ये, अ, मतलब क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है वो। ठीक है बेटा, <clears throat> बिल्कुल लिखा होगा बेटा क्यों रिजेक्ट किया जा रहा है। और कोई डाउट बेटा? अब जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, किसी बच्चे ने एग्जाम दिया और वो फेल हो गया, ठीक है, उसको पता ही नहीं वो फेल किस सब्जेक्ट में हुआ, तो गलत चीज़ है ना ये तो। जैसे जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स जो एसएससी, सीजीएल, यूपीएससी या स्टेट पीसीएस बोर्ड से होते हैं, अगर आप पास हो गए तो आपके नंबर आएँगे, फेल हो गए तो आपके नंबर ही नहीं आते हैं। गलत चीज़ है ना, बच्चे को पता ही नहीं है कि प्रॉब्लम कहाँ पर है, समझ रहे हो बेटा? तो वो चीज़ इसमें नहीं होती है, ये लोग बताते हैं कि क्यों रिजेक्ट हुआ है, ताकि आप उस चीज़ को रेक्टिफाई करके दोबारा से अप्लाई कर पाओ। ठीक है बेटा, हम अपने एग्जाम्पल्स की तरफ बढ़ते हैं। एग्जाम्पल हमारा क्या कहता है, एग्जाम्पल पढ़ते हैं हम पहले। Ram limited is operating in Delhi only. बेटा क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है, बारीकी से पढ़ना है, क्योंकि अगर एक छोटी सी गलती हुई आप मतलब कुछ और निकाल लोगे और आंसर गलत कर दोगे। ध्यान से पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है Ram limited is operating in Delhi only, सिर्फ दिल्ली में काम कर रहा है। क्लियर होगी बात? ठीक है। इन फाइनेंशियल ईयर 23-24 जो अभी चल रहा है हमारा, ठीक है, the company made the following types of supplies. ठीक है, क्या क्या किया?
टैक्सेबल गुड्स, टैक्सेबल गुड्स छह लाख रुपए के। Goods under reverse charge, reverse charge में क्या होता था? नॉर्मल में क्या होता है, जो सप्लायर है और जो रेसिपिएंट है, रेसिपिएंट सप्लायर को पैसा देगा टैक्स का और सप्लायर उसको पे करेगा। लेकिन रिवर्स चार्ज में क्या होता है, रेसिपिएंट अपनी जेब से जमा कर रहा होता है, मतलब अपनी जेब से, मतलब अपने वो उसको वो लाइबिलिटी उसकी होती है ना कि सप्लायर की, ठीक है। ग्यारह लाख रुपए। एग्जेम्प्टेड गुड्स कितने हैं मेरे? चार लाख रुपए के। ग्यारह छह सत्रह, सत्रह और चार इक्कीस लाख रुपए का टोटल हो गया ये। अब एग्रीगेट टर्नओवर अगर, अगर हम निकालें, अगर हम, अच्छा सॉरी ध्यान एक सेकंड सॉरी, ये हम देख रहे थे इनवर्ड सप्लाई, ये उसकी इनवर्ड सप्लाई है किस चीज के ऊपर, किस कहां से, गणेश लिमिटेड से, ये उसकी इनवर्ड सप्लाई है। तो टैक्सेबल गुड्स से छह लाख रुपए के, रिवर्स चार्ज था ग्यारह का और एग्जेम्प्टेड चार लाख रुपए के, ठीक है। अब देखते हैं आउटवर्ड सप्लाई कितनी है। टैक्सेबल गुड्स एंड सर्विसेज बारह लाख रुपए, गुड्स अंडर रिवर्स चार्ज तीन लाख रुपए, एग्जेम्प्टेड गुड्स एंड सर्विसेज दो लाख रुपए और नॉन टैक्सेबल गुड्स डेढ़ लाख रुपए, ठीक है। अब ये हो गया सवाल कि ये मेरी परचेज है, ये मेरी सेल्स है, ठीक है। यहां पे मुझे इनपुट मिलेगा, यहां पे मुझे आउटपुट लाइबिलिटी आगे देना होगा, क्लियर है। अब किस किस पे क्या क्या होगा वो देखते हैं, पहले सवाल देखते हैं, सवाल पूछना क्या चाहता है वो। हम्म, you are required to answer the following, बिल्कुल सही। पहला सवाल, which type of supply, inward और आउटवर्ड और both, is to be considered in computation of aggregate turnover. ओ, ये क्या कह रहा है बेटा? सर ये कह रहा है कि आपको एग्रीगेट टर्नओवर निकालनी है। सबसे पहला क्वेश्चन आ गया ना, एग्रीगेट टर्नओवर। टर्नओवर इसकी तो होगी नहीं, इसकी होगी ना सिर्फ। टर्नओवर तो यहां से निकलेगी ना, यहां से तो निकलेगी तो परचेज है मेरी, क्लियरली मेंशन है। अगर मैं टर्नओवर की डेफिनेशन पे जाऊं, अगर मैं टर्नओवर की डेफिनेशन पे जाऊं तो क्या बोलता है, all taxable supply excluding reverse charge. तो सबसे पहले मैं इसको तो हटा ही देता हूं बेटा, सबसे पहले मैं इसको हटा देता हूं। क्यों? क्योंकि ये क्या है, गुड्स अंडर रिवर्स चार्ज, इसको तो हटा, हटा ही दो सबसे पहले।
क्लियर? फिर क्या है, एग्जेम्प्ट, नो सॉरी, पहले पे चलते हैं। पहला ये कवर होगा, बिल्कुल होगा, टैक्सेबल सप्लाई है, और मैंने इसको सबसे पहले हटा ही दिया। तीसरा क्या है, एग्जेम्प्टेड गुड्स, क्या ये कवर होगा? बताओ बेटा, क्या ये कवर होगा? यस, ये कवर होगा। क्या नॉन टैक्सेबल गुड्स कवर होंगे? <clears throat> यस। अच्छा सॉरी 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 बेटा, सॉरी सॉरी सॉरी, ये वाला तो कवर होगा, रीजन बीइंग ये मैंने सप्लाई करी है, ये मैंने आगे सप्लाई करी है, ये वाला कवर नहीं होना था, सॉरी माय बैड। ठीक है, ये तो कवर होगा होगा क्योंकि ये मैंने सप्लाई करी है, मैंने रिसीव नहीं किया है। ठीक है, ये वाला कवर नहीं होना था, ये तो कवर होगा, माय बैड। ठीक है, तो मेरा टैक्सेबल गुड्स हो गया cover, goods under reverse charge cover हो गया, एग्जेम्प्टेड कवर हो गया और नॉन टैक्सेबल गुड्स मेरा कवर हो गया। तो मेरी टोटल टर्नओवर जो हो गई वो कितनी हो गई, अट्ठारह लाख पचास हजार रुपए। पहला सवाल हो गया, aggregate turnover, taxable, goods under reverse charge, क्योंकि ये आउटवर्ड सप्लाई वाला है जो मेरा है, जो मैंने आ, किसी को सर्विसेज दी, मैं सप्लायर हूँ इस केस में बेसिकली। ठीक है, एग्जेम्प्टेड और नॉन टैक्सेबल, तो ये मेरा पूरा का पूरा अठारह लाख पचास हजार रुपये हो गया। ठीक है बेटा, इसमें ईयर चेंज कर सकते हैं आप, ये गलत ईयर लिखा हुआ है यहाँ पे, तेईस चौबीस। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। What is the value of aggregate turnover as per explanation 1 of section 22 of CGST Act 2017? बेटा इस तरीके के सवाल आपके एग्जाम में नहीं आएंगे, पहले मैं बता दूं आपको, ये मैंने क्वेश्चन कहीं से पिक किया था। ऐसे एग्जाम्स, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएंगे कि एक्सप्लेनेशन 1 के हिसाब से आप बताइए। ठीक है सर, नो टैक्सेबल गुड क्यों होगा? अच्छा, तो बेटा एक बच्चा कह रहा है कि आ, सर नो टैक्सेबल गुड्स क्यों होगा? बेटा देखो क्वेश्चन क्या है, ध्यान समझिए। एग्रीगेट टर्नओवर निकालनी है ये आपने, आपने क्या निकालना है, टर्नओवर, है ना। और टर्नओवर का मतलब क्या हुआ कि आपने ये सामान बेचा तो है ना, आपने बेचा तो है, Exactly exactly. और उसके साथ साथ आप ये चीजें भी डिलीवर बेच रहे हैं, आप ये भी तो बेच रहे हैं ना, तो फिर आपकी टर्नओवर में कैलकुलेट ऐड हो जाएगा and this will add up your aggregate turnover and will become, if this number becomes 20 lakhs, आपको नंबर लेना पड़ जाएगा। ठीक है। तीसरा सवाल कहता है क्या आपको लगता है राम लिमिटेड को जीएसटी नंबर लेना चाहिए on the basis of aggregate turnover? बताइए, क्या आपको लगता है राम लिमिटेड को नंबर लेना चाहिए on the basis of aggregate turnover? The answer is no. Reason being उसकी टर्नओवर अठारह लाख पचास हजार रुपए है, नहीं लेना उसको, और वो सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में काम कर रहा है, इंटर स्टेट काम नहीं कर रहा है, वो बेच नहीं रहा है इंटर स्टेट, खरीद रहा है इंटर स्टेट। गुजरात से था क्या? नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, ये गणेश है, सॉरी माय बैड। ठीक है, हम्म, अगला क्वेश्चन कहता है बेटा, how your answer is in part would differ if Ram Limited is operating in special category states Assam और मणिपुर। अब क्या कहा गया बेटा ये, अब आपका जवाब बदल जाएगा। क्या? क्योंकि स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में आपके टर्नओवर की लिमिट 10 लाख है। The Central GST Amendment Act, this has amended explanation. This is this. The threshold limit of 10 lakhs is applicable to 4 special category states, namely Manipur, Mizoram, Nagaland and Tripura. इन चार राज्यों में आपकी टर्नओवर की लिमिट 10 लाख रुपए है। ठीक है, लेकिन असम की जो लिमिट है आपकी वो आपकी 20 लाख रुपए है। ठीक है बेटा, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था आपको स्टेट वाइज लिमिट याद रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, स्टेट वाइज लिमिट याद रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, लेकिन मोटा मोटी आपको पता होना चाहिए कि 20 लाख, 10 लाख, 40 लाख कैसे कैसे ये वेरी करता है। ठीक है, हम्म, तो आपको, अ, मणिपुर में नंबर लेना पड़ जाएगा क्योंकि आपकी टर्नओवर क्रॉस कर चुकी है। असम में आपको नंबर लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि वहां की लिमिट 20 लाख रुपए है। ठीक है, हम्म। तो बेटा ऐसे ही काफ़ी सारे कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। आप लोग इसको प्लीज़ एक बार ट्राई करिएगा और इसमें कोई भी डाउट हो we can discuss, but please एक बार ट्राई जरूर करना। बट ट्राई करने का रीजन लॉजिक एक ही है, पहले कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए आपको। सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट पता होगा तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है बेटा। क्वेश्चन चाहे थ्योरेटिकल हो चाहे प्रैक्टिकल हो, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी आएंगे, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस भी आएंगे, लेकिन प्रैक्टिकल तभी कर पाओगे जब थ्योरी का कॉन्सेप्ट आपको पूरा क्लियर होगा, वरना आप क्लियर इसको, इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है बेटा। कोई डाउट हो तो बताइए, कोई डाउट हो तो बताइए बेटा। बट प्लीज क्वेश्चंस को सॉल्व जरूर करना, क्योंकि यही आपकी आधारशिला है कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। अगर आपको ये समझ में नहीं आएगा, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है बेटा। तो हम रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को यहीं पे ख़त्म करते हैं और हम जो हमारी आज की शाम की क्लास होगी वहाँ पे हम टेकअप करेंगे हमारा आरसीएम का chapter which is called reverse charge mechanism. हम उसका कॉन्सेप्ट समझ चुके हैं, हमें सिर्फ 16 टाइप्स की सर्विसेज को देखना है कि कौन-कौन सी सर्विसेज पे आरसीएम लगता है मेरा, ठीक है। वो हम सर्विसेज को टेकअप करेंगे, गुड्स को टेकअप नहीं करेंगे because goods is not part of your syllabus, ठीक है। तो हम सर्विस को पूरा टेकअप करेंगे कि कितनी uh, उन पे क्या कौन सी सर्विसेज हैं और कैसे कैसे सिस्टम रूट करता है, ठीक है बेटा। ठीक है, कोई डाउट?